किताब लेकर आई है जिसका नाम है चौरासी और इसे सत्य व्यास ने लिखा है वैसे तो सत्य व्यास जी ने बहुत से किताबे लिखी है जिसमें से हैं बागी बलिया उफ कुलकाता बनारा स्टॉपकिज और उसमें से फेमस है ये चौरासी ने वैसे तो हिंदी साहिते को पढ़ने वाले सत्य व्यास की लेकिनी से बखूल परिचित होगी और मुझे मेरे लिखा मानना है कि जो हिंदी साहिते को पढ़ते हैं मुझे सत्य व्यास को जरूरी पढ़ने होगी पर उसमें मैं आपको ये बुक सजेस्स करना चाहती हूँ जो 84 है जो की ऐसी प्रेम का थापराधालित है जो बुकारों सहरे से पनगती है और यहाँ प्रेम कहानी है रिशिय और मनु की जो मनु होती है बहुत एक सिख परिवार की लाड़ी होती है जो रिशिय होता है वह आनाथ होता है और मनु के घर पे किराय से रहा होता है तथा आपने खाट से चलाने के लिए वह टिप्शन देता है इसमें मनु भी शामिल होती है धीरे धीरे एक दूसरे की बहुत आकरसित होने लगते हैं और उनका प्रेम परमाद चाड़ने लगता है इस प्रेम कहता में हिर्स्तेदारों को वहां के सहर के जो स्थान है और तेवहार सभी चीजों को बहुत ही वक्षूबी से वर्णित किया गया है साथ ही साथ इसमें राजनिती उथल-फुथर जो राजनिती चाएं होती है जो की रिश्यू और मनू पीताची के बीच होती है उन सारे चीजों का समावेशन किया गया है इन दोनों की प्रेम कथा एक नया मोर तबले लेती है जब प्रदान मंत्र इंद्रा गांधी की हत्या एक सिख अंगर चक्के दाया कर दी जाती है जैसे कि मैंने पहले ही बताया जो मनु होती है वो सिख परिबार की लाड़ी होती है तो सारा जो शहर के जो अधर कम्यूनिटी वाले होते हैं वो सीखो पर टूट पड़ते हैं चहां लूट पार्ण, घटनाए, हत्या यह सब चीजे परमान चड़ जाती है जो रिश्ययव होता है वो कैसे मनु को उनके परिबार को बचा पाता है या आगी की कहानी है जिसे आपको पढ़ने के पाद ही बता चलेगा एक बहुत ही रोमाजित कहानी है और सतिवास की इस लेकनी से तो मैं बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हुई हूँ तो मैं सब को सजेस्ट करना चाहते हूँ कि आप इस बुक को जरूर पढ़ें और हिंदी साहिते को जानने वाले इस लेखन से अचूती नारे इसलिए आप प्लीज इस कहानी को पढ़ें और मुझे अपना जो भी व्यूस है और शेयर करना ना बुलें इस बुक को लिख मैंने डिस्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है तो आप उस लिंक का यूज कर सकते हूँ